Good morning, I am Doctor Gurdeep Singh, Senior Consultant Orthopaedics and Joint Replacement, Manipal Hospital Gurgaon. आज हमारे साथ पेशेंट है सुलोचना जी, राजस्थान से, जिन्होंने अभी चार दिन पहले ही अपना दोनों घुटनों का नी रिप्लेसमेंट का ऑपरेशन कराया है और ये अपना एक्सपीरियंस आप लोगों के साथ शेयर करना चाहेंगी। बताइए सुलोचना जी,
हेलो हाँ मैं सुलोचना राजस्थान से हूँ। मेरे घुटनों में पहले पाँच छः सालों से बहुत दर्द था, चल फिर नहीं सकती थी। अब मैंने पाँच दिन हो गए घुटनों का सर्जरी करवाई, अब बहुत अच्छी तरह से बस अच्छी तरह सर्जरी हो गई, अब बिल्कुल आराम से चल सकती हूँ, एकदम ठीक है। जो डर लोग डरते हैं वो ज़रूर सर्जरी करवाए।
सर्जरी के बाद आप कब चलना शुरू करे थे?
तीसरे दिन मेरे को थोड़ा सा चला दिया था, चौथे दिन एकदम आराम से चल गई। पाँच आज पाँचवा दिन, अब आराम से बिल्कुल आराम से चल रही हूँ।
सर्जरी के दौरान आपको कोई दिक्कत आई?
नहीं, कोई दिक्कत नहीं, थोड़ी वीकनेस आई और बिल्कुल ठीक हूँ अब।
सो, uh, मैं सिर्फ ये बताना चाहूँगा, जो लोग डरते हैं नी रिप्लेसमेंट से और सर्जरी अवॉइड करते हैं बहुत सालों से, नी रिप्लेसमेंट में कहीं बाहर से लाकर किसी का जोड़ नहीं लगाया जाता, जोड़ आपका खुद का ही रहता है। सिर्फ उसकी सरफेस जो खुरदरी हो चुकी होती है उसको हम बदल के एक टाइटेनियम के मेटेलिक इम्प्लांट से चेंज करते हैं। सर्जरी के दौरान कोई ब्लड लॉस नहीं होता है, हम टूर्निके लगाकर सर्जरी करते हैं। सर्जरी के बाद अगले दिन या दो दिन बाद आपको चलना फिरना अलाउड होता है। शुरू के दो तीन हफ्ते आप एक वॉकर या स्टिक के साथ चलते हैं। एक बार आप फुली कॉन्फिडेंट हो जाएं तो आप बिना किसी सपोर्ट के चल सकते हैं। ये एक रूटीन और सेफ प्रोसीजर है जो कोई भी पेशेंट जो एनेस्थेटिकली और मेडिकली फिट हो उसमें किया जा सकता है, irrespective of age, and patient जल्दी ही अपनी नॉर्मल रूटीन एक्टिविटीज़ वापस से रिज्यूम कर सकता है।
Good morning all. I am Dr. Pranshul Bishnoi, uh, Consultant Orthopedics and Joint Replacement at Manipal Hospital, Gurgaon. Uh, हमारे साथ uh, जैसे बताया पेशेंट हैं सुलोचना जी, उनका बायलैटरल नी रिप्लेसमेंट हुआ है, दोनों घुटनों का ऑपरेशन हुआ है। मोस्टली लोगों को ये डर होता है कि घुटने के ऑपरेशन के बाद मैं चल नहीं पाऊँगी, मैं बेड पे लेट जाऊँगी, या किसी को देखा है उसने ऑपरेशन कराया था उसके बाद वो रिकवरी नहीं हुआ है। सो ये सब जो भ्रांतियाँ हैं, लोग उसको देख के डरते हैं और उसके वजह से अपनी लाइफ को अफेक्ट करते हैं, चलना फिरना अफेक्ट करते हैं। सो हमारा यही है कि सुलोचना जी के एक्सपीरियंस से हमें ये समझ आता है, ऐसे और भी सारे पेशेंट्स के जो एक्सपीरियंस रहता है कि ओवरऑल इस चीज़ का एक्सपीरियंस नी रिप्लेसमेंट का बहुत ख़राब नहीं है। एक्सपीरियंस के साथ में ये समझ आता है कि जो नी रिप्लेसमेंट की सर्जरी है उसका रिकवरी पीरियड एक होता है और उसके बाद हम बिल्कुल पेन फ्री मूवमेंट करते हैं। सुलोचना जी, आपको ऐसा कुछ लगा कि Manipal Hospital में कोई आपको दिक्कत हुई या हमारी तरफ से कोई दिक्कत हुई?
ना ना, बहुत अच्छी तरह से सर्जरी हुई है। मेरे बहुत पहले ना बहुत रिलीफ मिला है मुझे, अब एकदम ठीक हूँ मैं। धन्यवाद।
ऑपरेशन के दौरान कोई आपको दर्द हुआ या आपको लगा कि ऑपरेशन में आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हुई, ऑपरेशन के बाद कोई ऐसा दिक्कत या ऑपरेशन से पहले कोई परेशानी ऐसी थी जो?
ना ना, बिल्कुल। ना, बिल्कुल परेशानी नहीं थी, मेरे को पता ही नहीं चला। ऑपरेशन अच्छी तरह से हो गया, कोई तकलीफ कोई परेशानी कुछ नहीं हुआ। अब मैं एकदम ठीक हूँ। धन्यवाद।
तो हम आशा करते हैं कि आप बहुत सारी एक्सरसाइज करोगे और अच्छे से चलोगे और आपको देख के और लोग भी इस चीज़ पे इंस्पायर होंगे।
हाँ जी, हाँ। धन्यवाद।
Thank you.